So hello guys, welcome back to my channel अर्थशास्त्र की नगरी। सो गाइस, जैसा कि आपने थंबनेल के अंदर देख ही लिया है, जी हाँ, हम बात करने वाले हैं regression equation के रिगार्डिंग। ये एक ऐसा टॉपिक है मेरे भाई, अगर ये समझ लीजिए आपके सिलेबस के अंदर regression equation है और उसके ऊपर न्यूमेरिकल क्वेश्चन ना आए, ऐसा हो ही नहीं सकता है। और सबसे अच्छी बात ये बहुत ही ज़्यादा आसान है, ज़्यादा कुछ इसके अंदर जो है करना नहीं है। अगर आपको बेसिक प्लस माइनस मल्टीप्लाई आती है, आप बहुत ही आराम से regression equation के क्वेश्चनों को जो है सॉल्व कर सकते हैं। तो कैसे इसके क्वेश्चनों को सॉल्व किया जाता है, एक एक चीज़ आपको ज़रा बहुत ही ज़्यादा ध्यान से समझनी है। यहाँ पे मैंने जो है एक क्वेश्चन को ले रखा है, जिसके अंदर आपको जो है इस तरीके से आपको जो है यहाँ पे क्वेश्चन दिया जाएगा। ठीक है, आपको x दे रखा होगा, आपको y दे रखा होगा, जैसे x की कुछ वैल्यू है 10, 12, 13, 16, 17, 20, 25 और y की कुछ वैल्यू है 10, 22, 24, 27, 29, 33, 27, ऐसे आपको वैल्यू दे रखी है। तो regression equation के अंदर क्या होता है, दो तरीके की इक्वेशन होती है। एक होती है आपकी, एक होती है आपकी x on y और एक होती है आपकी y on x। ठीक है, वो कुछ भी आपसे पूछ सकता है निकालने के लिए, वो आपको जो है, वो आपको जो है x on y भी कह सकता है, वो आपको जो है y on x भी कह सकता है, वो आपको दोनों भी कह सकता है, कुछ भी आपको जो है वो आपको निकालने के लिए कह सकता है। तो किस तरीके से x on y निकालते हैं, किस तरीके से y on x निकालते हैं, एक एक चीज़ आपको बहुत ही ज़्यादा ध्यान से समझनी है। ठीक है जी, बहुत ही ज़्यादा ध्यान से सुनेंगे। X वाले जो दे रखे थे वो मैंने जो है यहाँ पे लिख लिए हैं, Y वाले जो दे रखे थे वो मैंने जो है यहाँ पे लिख लिए हैं। ठीक है, सबसे पहले तो आपको मीन का फॉर्मूला पता होना चाहिए कि माध्य का फॉर्मूला क्या होता है। तो भाई मीन का जो फॉर्मूला होता है ये होता है आपका सिग्मा एक्स अपॉन में एन। ठीक है, इसी तरीके से अगर मैं y की बात करूं तो इसका हो जाएगा सिग्मा y अपॉन में एन। एन का मतलब होता है नंबर ऑफ टर्म्स के कितनी है। ठीक है, तो ये दे रखा था 10, 12, 13, 16, 17, 20, 25, ये जो आपको दे रखा था, मैंने सबसे मुझे सिग्मा एक्स चाहिए तो मैंने इसका भाई समेशन कर लिया। इसका समेशन कितना आ रहा है 113। ऐसे y का समेशन कितना आ रहा है, y का समेशन जो आ रहा है वो आ रहा है 182। तो अगर मैं मीन निकालना चाहूँ तो मीन कितना आ जाएगा भाई, ये हो जाएगा 113 अपॉन में नंबर ऑफ टर्म्स देख लीजिए कितनी है, 1 2 3 4 5 6 7, तो ये आपकी 7। आपको क्या करना है, आपको जो है 113 को जो है आपको डिवाइड कर देना है 7 से। तो जब भाई आप 113 को 7 से डिवाइड कर दोगे तो आपका आ जाएगा, आपका आ जाएगा 16.14। ठीक है, ऐसी y, y मीन जब मेरे को निकालना है तो इसका कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका 182 एंड नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है 7, तो इसको भी आप डिवाइड कर दीजिए। तो जब आप 182 को डिवाइड कर देंगे तो ये आ जाएगा आपका 26। ठीक है जी, ये आ गया आपका 26 और ये आ गया आपका 16.14। ये बात आपको जो है सबसे पहली बात तो ध्यान रखनी है।
सबसे पहले मैंने मीन निकाला है, ठीक है। क्या निकाला है मैंने सबसे पहले? सबसे पहले मीन निकाला है। एक्स का मीन कितना आया है? 16.14। वाई का मीन कितना आया है? वाई का मीन आया है 26, ठीक है। अब आपको क्या करना है, दो कॉलम बनाने हैं, ठीक है। पहला आपको बनाना है x माइनस एक्स बार, आप इसको स्मॉल एक्स भी लिख सकते हो, और दूसरा बनाना है y माइनस वाई बार, आप इसको स्मॉल वाई भी लिख सकते हो। ये कैपिटल एक्स है, ये कैपिटल वाई है, ठीक है, और ये स्मॉल एक्स स्मॉल वाई है। नहीं लिखना चाहते तो आप ऐसे भी लिख सकते हो x minus x bar y minus y bar, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। हमारा एक्स, एक्स बार कितना है? 16.14। तो आपको क्या करना है, जैसे 10 में से 16.14 गए तो कितना आ जाएगा भाई, माइनस का 6.14। ऐसे 12 में से इसको घटा देंगे, 13 में से इसको घटा देंगे, 16 में से इसको घटा देंगे, इसमें से इन सब में से ये जितनी भी डिजिट लिखी हुई है इन सब में से आपको 16.14 डिडक्ट कर देना है, क्योंकि मुझे क्या चाहिए, x माइनस एक्स बार चाहिए। जो प्लस में आएगा उसको प्लस में लिखेंगे, जो माइनस में आएगा उसको माइनस में लिखेंगे। तो ये हो गया आपका x माइनस एक्स बार। ठीक उसी तरीके से जैसे हमने, अब मुझे चाहिए y माइनस वाई बार, तो y माइनस वाई बार के लिए y मीन कितना आया है, y मीन मेरा जो है भाई 26 आया है, ठीक है। y मीन मेरा कितना आया है, y मीन मेरा 26 आया है। तो इन सब डिजिट में से आपको क्या कर देना है, 26 डिडक्ट कर देना है। जैसे 10 में से 26 गए तो माइनस का 16 आएगा, 22 में से 26 गए माइनस का 4 आएगा। इस तरीके से आपको सारी डिजिट माइनस कर देनी है, तो ये आपका आ जाएगा y माइनस वाई बार, ठीक है। उसके बाद x माइनस एक्स बार निकाल लिया, y माइनस वाई बार निकाल लिया, आपका काम हो गया है। अब आपको क्या करना है, आपको जो है एक और कॉलम बनाना है जिसमें x माइनस एक्स बार और y माइनस वाई बार की गुणा कर देनी है, मतलब कि इसकी इसके साथ, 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 माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, माइनस प्लस माइनस होता है, प्लस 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 होता है, ठीक है। कहीं आप सोचो भाई यहाँ से माइनस क्यों चले गए, यहाँ माइनस आ रहा है तो ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि माइनस माइनस प्लस होता है, ठीक है। इन दोनों को हमने मल्टीप्लाई कर दिया तो हमारे पास कॉलम आ गया एक्स माइनस एक्स बार, और मैंने इसका सम कर दिया, कितना आ गया जी इसका सम, इसका सम आ गया 248, ठीक है। उसके बाद मेरे को एक और कॉलम चाहिए जिसमें मैंने लिखा है एक्स माइनस एक्स बार का स्क्वायर। एक्स माइनस एक्स बार मैंने कहाँ निकाला था, ये रहा। तो मैंने क्या करा, इस वाले कॉलम का आपको स्क्वायर कर देना है। जैसे 6.14 को दो बारी मल्टीप्लाई करना है आपको, मतलब 6.14 मल्टीप्लाई 6.14 ये आपको कर देना है, तो कितना आ जाएगा 37.73। ऐसे ही माइनस का है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, इस वजह से यहाँ माइनस नहीं आया। ऐसे ही चौदह चार पॉइंट चौदह, ठीक है, माइनस का चार पॉइंट चौदह, ठीक है जी। तो इन दोनों को गुणा कर देंगे तो ये आ जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। ऐसे ही इसका स्क्वायर कर देंगे, इसका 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 सबका स्क्वायर कर देंगे तो ये आपके पास ये आ जाएगा x माइनस एक्स बार का स्क्वायर, और इसका मैंने समीशन कर लिया।
अब मुझे इसी तरीके से y माइनस, अब y माइनस y बार कहाँ निकाला, ये रहा, इसका समीशन जैसे 16 का होता है दो सौ छप्पन, चार का होता है 16, इन सब के स्क्वायर कर देने हैं। दो का चार, एक का एक ही होगा, तीन का नौ होगा, सात का ये होगा और ग्यारह का एक सौ इक्कीस होगा। ठीक है जी, ये मैंने इसका भी सम कर लिया। सबसे पहले आपको चार कॉलम निकालने हैं, कौन सा कैसे निकला है ये आप देख लीजिए। ठीक है जी, x minus x bar, y minus y bar, इन दोनों की गुणा कर दी थी, इसका स्क्वायर निकाल दिया और इसका स्क्वायर निकाल दिया। चार कॉलम की आपको ज़रूरत है अगर आपको regression equation निकालनी है। ठीक है, और हमने मीन भी निकाल लिया था एक्स बार और वो भी निकाल लिया था वाई बार। आपको सबसे पहले ये जो रामायण कथा यहाँ पे हुई है, ये जो कैलकुलेशन यहाँ पे हुई है, अगर आपने ये कर दिया तो आप ये समझ लीजिए आपका 80% काम जो है वो हो चुका है। ठीक है जी, अच्छा अब हम आते हैं मुद्दे पे। अब ज़रा बहुत ही ज़्यादा ध्यान से सुनेंगे कि मुद्दा जो है क्या है। हम यहाँ पे लिख रहे हैं भाई, ठीक है, बहुत ज़्यादा ध्यान से सुनेंगे। ये कितना आया था हमारा, ये आया था आपका 113 को भाग कर दी, ये आया था हमारा, ये आया था 16.14, ठीक है, एंड y भी लिख देते हैं, y कितना आया था हमारा 26, ठीक है। ये दोनों आ गए थे आपके x और y, और ये आपके समीशन हुए हुए हैं, ठीक है। ये जो है एक्स वाई की मल्टीप्लाई है, ये x माइनस एक्स बार है, ठीक है, और ये y माइनस वाई बार है, ठीक है। ये समीशन, ये तीन जो हमने समीशन कर रखे हैं, ये तीन समीशनों का यूज़ होगा, ठीक है, ये तीन समीशनों का यूज़ होगा एंड इसका यूज़ होगा। अब बहुत ही ज़्यादा ध्यान से सुनेंगे, अब हमारी जो है कहानी स्टार्ट होने जा रही है। तो सबसे पहले हम जो इक्वेशन निकाल रहे हैं वो हम निकाल रहे हैं x on y. X on y जो है हम सबसे पहले निकाल रहे हैं, ठीक है। एक्स ऑन वाई भी पूछ सकता है वो आपसे और Y on एक्स भी आपसे वो पूछ सकता है, तो दोनों आपको समझनी है, एक्स ऑन वाई और Y on एक्स, ठीक है। तो एक्स ऑन वाई की अगर हम बात करें तो इसका जो होता है वो होता है मेरे भाई x minus x bar is equal to b x y. बहुत ही ज़्यादा ध्यान से सुनेंगे, x minus x bar is equal to b x y और ये हो गया आपका वाई माइनस वाई बार, ठीक है। जहाँ पे जो है ये जो बी एक्स वाई होता है इसको रिग्रेशन कोफिशिएंट कहते हैं, ये भी आपसे पूछ सकता है वो निकालने के लिए कि रिग्रेशन कोफिशिएंट भी निकालो, ठीक है। तो अगर आपको regression equation निकालनी है तो रिग्रेशन कोफिशिएंट जो है वो आपको निकालना ही पड़ेगा, ठीक है जी। वैल्यू को पुट कर दीजिए, ठीक है। यहाँ पे जो है x minus x bar, x bar मैंने कितना निकाला है मेरे भाई, मैंने ये निकाल लिया सोलह पॉइंट चौदह, ठीक है, इज इक्वल टू मुझे चाहिए b x y. B x y regression coefficient कैसे निकलता है बहुत ज़्यादा ध्यान से समझेंगे। एक्स ऑन वाई चाहिए आपको भाई, ठीक है, तो ये आपका कैसे निकलेगा, ये आपका निकलेगा जो एक्स वाई की आपने मल्टीप्लाई करी थी 248, ठीक है, जो एक्स वाई की आपने मल्टीप्लाई करी थी ये रही, ये हमने मल्टीप्लाई करी थी एक्स वाई की, ठीक है, ये रही 248, उसको डिवाइड कर देंगे। बहुत ज़्यादा ध्यान से सुनेंगे, जब मैं एक्स ऑन वाई निकाल रहा हूँ, एक्स ऑन वाई निकाल रहा हूँ, ठीक है, एक्स ऑन वाई निकाल रहा हूँ, तो मैंने ये एक्स माइनस एक्स बार का स्क्वायर था और ये वाई माइनस वाई बार का स्क्वायर है, ठीक है जी। जब मैं ये निकाल रहा हूँ आपका क्या कहते हैं एक्स ऑन वाई, तो आपको नीचे डिवाइड करना है वाई स्क्वायर से। ध्यान से समझ लीजिए, जब एक्स ऑन वाई निकाल रहा हूँ तो आपको डिवाइड करना है वाई स्क्वायर से। ये बात आपको जो है, ये बात आपको जो है ध्यान रखनी है, ठीक है। यहाँ पे आप एक बार ऊपर सारी डिजिट देख लीजिए, हमने क्या कौन सा क्या क्या निकाला था, ठीक है। एक्स माइनस एक्स बार का square, y minus y minus y bar का स्क्वायर, ये सब चीज़ें हमने निकाली थी, ठीक है जी। तो अब जब हम यहाँ पे इसको हमने यहाँ पे लिख लेते हैं, देखिए अब जो है जब हम यहाँ की बात करेंगे, ठीक है, यहाँ पे जो है एक्स बार हमने निकाला था सोलह पॉइंट चौदह, वाई बार मैंने निकाला था छब्बीस, ठीक है। दो सौ अड़तालीस जो है वो एक्स वाई की गुणा है, ये जो है आपका आप इसको एक्स स्क्वायर कह सकते हो और ये जो है आपका आप इसको वाई स्क्वायर कह सकते हो, ठीक है जी। तो मैं आपसे ये कह रहा हूँ, और जब मैं एक्स ऑन वाई निकाल रहा हूँ, एक्स ऑन वाई, तो एक्स ऑन वाई का फॉर्मूला क्या है, x minus x bar is equal to b x y, b x y और वाई माइनस वाई बार, ठीक है, ये इसका फॉर्मूला है। तो एक्स माइनस एक्स बार कितना है, ये आपका सोलह पॉइंट चौदह, ठीक है। अब बी एक्स वाई निकालना है, बी एक्स वाई क्या है, रिग्रेशन कोफिशिएंट कहते हैं इसको। कैसे निकलेगा, मैं कह रहा हूँ जो एक्स वाई की मैंने गुणा करी थी दो सौ अड़तालीस, उसको मैं भाग कर दूंगा किससे, जब एक्स वन वाई निकाल रहा हूँ तो वाई स्क्वायर से भाग करना है, वाई स्क्वायर से, ये बात ध्यान रखनी है, कहीं गलत कर दो। और वाई बार, वाई बार कितना है भाई छब्बीस, ये बात ध्यान रखनी है, यही बच्चा जो है, अ, गलत कर देता है सारा का सारा। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं भाई, ये हो गया एक्स माइनस सोलह पॉइंट चौदह, आपको क्या करना है दो सौ अड़तालीस को भाग कर देना है चार सौ छप्पन से, ठीक है। तो जब आप दो सौ अड़तालीस को भाग करोगे तो ये आ जाएगा भाई जीरो पॉइंट चौवन, ठीक है, कितना आ जाएगा जीरो पॉइंट चौवन, और ये हो जाएगा वाई माइनस वाई माइनस छब्बीस, ठीक है जी। अच्छा, अब ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा एक्स माइनस सोलह पॉइंट चौदह इज इक्वल टू, इसको इसके साथ गुणा कर दीजिए तो ये कितना हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा जीरो पॉइंट चौवन वाई, और जीरो पॉइंट चौवन को आपको जो है छब्बीस से मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है। तो ये आ जाएगा माइनस का चौदह पॉइंट, माइनस का चौदह पॉइंट चौदह, क्योंकि ये, ये माइनस का है। तो जब आप जीरो पॉइंट चौवन की इससे जो है मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस का चौदह पॉइंट चौदह आ जाएगा, ठीक है। अब ये माइनस का है तो इधर आके प्लस का हो जाएगा, ठीक है।
ये माइनस का है तो इधर आके प्लस का हो जाएगा, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा आपका, जब चौदह पॉइंट चौदह, इसको आप ऐसे लिख लीजिए, x, x is equal to, x is equal to zero point चौवन वाई माइनस का चौदह पॉइंट चौदह, और ये जो माइनस का है ये इधर आकर, ये इधर आकर प्लस का हो जाएगा, ठीक है, सोलह पॉइंट चौदह। तो आपको क्या करना है, सोलह पॉइंट चौदह में से आपको डिडक्ट कर देने हैं, आपको डिडक्ट कर देना है चौदह पॉइंट चौदह, ठीक है। तो ये दो आ जाएगा आपका, ठीक है। तो आपकी इक्वेशन क्या बन गई, x is equal to, x is equal to zero point चौवन वाई प्लस दो। ये आपकी जो है, ये आपकी जो है इक्वेशन बन गई किसकी, एक्स ऑन वाई की, ठीक है जी। अच्छा, अब मुझे जो है, अब मुझे जो है इक्वेशन निकालनी है Y on एक्स की, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा ध्यान से सुनेंगे। अब मुझे किसकी निकालनी है, अब मुझे निकालनी है Y on एक्स की। Y on एक्स की इक्वेशन क्या होती है, Y और एक्स की जो इक्वेशन होती है वो होती है y minus y bar is equal to, इसकी जो इक्वेशन होती है वो होती है y minus y bar b, b x y, ठीक है, b x y and b y x, sorry, ठीक है, Y on एक्स में आएगा b y x, b y x bracket and यहाँ पे आप लिख देंगे एक्स माइनस एक्स बार, ठीक है जी। अब बहुत ज़्यादा ध्यान से सुनेंगे। अब यहाँ पे जो है वैल्यू को प्लॉट कर दीजिए, y minus y bar, y bar कितना आया था जी हमारा छब्बीस, इज इक्वल टू, अब बहुत ज़्यादा ध्यान से सुनेंगे, मुझे बी वाई एक्स चाहिए मेरे भाई, तो जो मैंने मल्टीप्लाई निकाली थी दो सौ अड़तालीस एक्स वाई की, यहाँ मैंने किससे डिवाइड करा था, वाई स्क्वायर से। जब मैं एक्स ऑन वाई निकालूंगा तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ बोल्ड करके, जब Y on एक्स निकालूंगा तो बी वाई स्क्वायर से डिवाइड करना है वाई स्क्वायर से, ठीक है। और जब मैं ये निकाल रहा हूँ अब एक्स स्क्वायर से करना है, तो एक्स स्क्वायर कितना है भाई, एक्स स्क्वायर है एक सौ अड़-, एक सौ अट्ठावन पॉइंट पिचासी। ये बात, ये स्टेप ध्यान रखना है, यही बच्चा गलत कर देता है। तो ये जाएगा x minus x bar, x bar कितना है, एक्स बार जो है वो है आपका सोलह पॉइंट चौदह, ठीक है जी। तो ये हो गया आपका y minus छब्बीस इज इक्वल टू आपको जो है, आ, दो सौ अड़तालीस को जो है, आ, दो सौ अड़तालीस को जो है डिवाइड कर देना है एक सौ अट्ठावन पॉइंट पिचासी से, ठीक है जी। तो ये आ जाएगा आपका, ये आ जाएगा आपका वन पॉइंट फाइव सिक्स, ठीक है जी। And it will be x minus सोलह पॉइंट चौदह, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, y माइनस, इसको मैं उधर ले जाता हूँ, y is equal to एक सौ छप्पन एक्स, और इसकी इसके साथ भी गुणा कर दीजिए, ठीक है। इसकी इसके साथ होगी और इसकी इसके साथ होगी, इसको आपको मल्टीप्लाई कर देना है सोलह पॉइंट चौदह से, ठीक है।
इसको जो है सोलह पॉइंट चौदह से मल्टीप्लाई कर देना है, तो ये हो जाएगा आपका माइनस का माइनस का पच्चीस पॉइंट उन्नीस, ये आपका हो जाएगा, ठीक है। और प्लस ये जो माइनस का है ये इधर आके प्लस का छब्बीस हो जाएगा। तो आपकी जो इक्वेशन आ जाएगी y is equal to one point five, one point five six x ये आ जाएगी, एंड इट विल बी इसको जो है यहाँ से ये आ जाएगा आपका, uh, इसको छब्बीस में से जो है छब्बीस में से हमको जो है डिडक्ट कर देना है पच्चीस पॉइंट उन्नीस, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपका, आ, ये तो ये हो गया आपका, ये x लिखा हुआ है, ठीक है, and plus zero point eight one, decimal में आएगा एट वन एट टू, कुछ भी आप लिख सकते हो। तो ये जो आपकी इक्वेशन है, ये, ये जो आपकी इक्वेशन है, इस इक्वेशन को बोलेंगे, ये है आपकी y on x, और ये वाली जो इक्वेशन आई है, ये वाली, ये आपकी जो इक्वेशन आई है, इसको बोलेंगे x on y। डिवाइड करने का आपको एक एक चीज़ ध्यान से समझनी है। X on y में ये जो होता है b, b x y, b x y जो है इसको रिग्रेशन कोफिशिएंट कहते हैं। बी एक्स वाई जो है ये रिग्रेशन कोफिशिएंट है एक्स ऑन वाई का, और, और y on x का क्या है, y on x का क्या है, बी वाई एक्स। ये बात आपको ध्यान रखनी है। जब बी एक्स वाई निकाला था तो उल्टा चलता है मामला, जब एक्स ऑन वाई निकाल रहा हूँ तो वाई स्क्वायर से डिवाइड कर रहा हूँ, और जब वाई एक्स से निकाल रहा हूँ तो एक्स स्क्वायर से डिवाइड कर रहा हूँ, मामला उल्टा चलेगा। तो इस तरीके से आपको वो तीन से चार चीज़ें बोल सकता है निकालने के लिए, ठीक है, तीन से चार चीज़ें बोल सकता है वो आपको निकालने के लिए, ठीक है। इक्वेशन निकालिए एक्स ऑन वाई, ठीक है, regression equation x on y, y on x, regression coefficient है, और कोफिशिएंट और कोरिलेशन अगर बोल दे, अगर वो कोफिशिएंट और कोरिलेशन बोल दे तो b x y multiply b y x, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, आंसर आ जाएगा। जैसे कि zero point zero point five four multiply one point five six, इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए तो आपका कोरिलेशन कोफिशिएंट भी आ जाएगा, ठीक है। इस तरीके से वो आपसे चार से पांच चीज़ें पूछ सकता है कि भाई ये ये चीज़ें निकाल, x on y, y on x, regression coefficient, coefficient of correlation, और ये फिक्स क्वेश्चन है, एग्जाम में आएगा ही आएगा, ठीक है। बाकी मेरे भाई आ, क्या कहते हैं, कोरिलेशन और रिग्रेशन में क्या डिफरेंस होता है, ये आप बहुत ही अच्छे से कर लीजिएगा, ये एग्जाम में आएगा ही आएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है थ्योरेटिकल के पॉइंट ऑफ व्यू से। आई होप आपको जो समझ में आ गया होगा कि रिग्रेशन इक्वेशन के क्वेश्चनों को किस तरीके से सॉल्व किया जाता है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में ऐसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए have a good day, bye bye, take care.